कश्मीर भारत की भावनाओं से जुड़ा एक ऐसा अटूट हिस्सा जिसके बिना हिंदुस्तान के वजूद की कल्पना भी नहीं की जा सकती थी। ठीक वैसे ही कश्मीर में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की शहादत को भुलाया नहीं जा सकता। सोमवार को जब rajyasabha में गृह मंत्री अमित शाह ने धारा 370 हटाने के प्रस्ताव को पेश किया तो कई बार श्यामा प्रसाद मुखर्जी का जिक्र भी आया। कई सांसदों ने यहां तक कहा कि आज श्यामा प्रसाद मुखर्जी की आत्मा बहुत खुश होगी। जो लोग कश्मीर को लेकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बलिदान को नहीं जानते तो उन्हें बता दें कि आज कश्मीर जिस विधान, जिस प्रधान के ढांचे के साथ हिंदुस्तान के वजूद के साथ खड़ा है, उसका सारा श्रेय श्यामा प्रसाद मुखर्जी को ही जाता है। दरअसल कश्मीर समस्या शुरू से ही हिंदुस्तान का सिरदर्द बने हुई थी। उस समय 17 मार्च 1948 से शेख अब्दुल्ला की सरकार भारत के लिए कोड़ में खाज बने हुई थी। कश्मीर में शेख अब्दुल्ला की सरकार थी जो अपने ही विधान, निशान और प्रधान के हिसाब से चल रही थी। हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नेहरू के अलावा कश्मीर में शेख अब्दुल्ला प्रधानमंत्री हुआ करते थे। यानी आजाद भारत में दो प्रधानमंत्री, एक भारत के नेहरू, दूसरे कश्मीर के शेख अब्दुल्ला। यानी शेख अब्दुल्ला यानी सरदार रियासत। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे की जगह कश्मीर का झंडा फहराते थे। यहाँ तक कि सरकारी इमारतों पर भी कश्मीर का झंडा फहराया जाता था। इतना ही नहीं, भारत के दूसरे हिस्सों से कश्मीर जाने वाले लोगों को उस वक्त परमिट लेना पड़ता था। कश्मीर का ये विधान हिंदुस्तान की राष्ट्रीयता का मुंह चढ़ा रहा था। आजाद भारत में कश्मीर पर नेहरू की ये कमजोरी डॉक्टर मुखर्जी को खटक रही थी। कलकत्ता का करिश्मा कहे जाने वाले मुखर्जी ने कश्मीर के लिए उन्नीस सौ तिरपन में कानपुर से आंदोलन का आगाज किया। आजाद भारत में प्रजापत के जरिए कश्मीर के लिए आंदोलन शुरू हो चुका था। डॉक्टर मुखर्जी ने दो विधान, दो निशान और दो प्रधान नहीं चलेंगे का नारा देकर कश्मीर के लिए राष्ट्रव्यापी आंदोलन शुरू कर दिया। कश्मीर में धारा 370, अलग संविधान, अलग विधान और अलग प्रधान भारतीय गणतंत्र का मजाक उड़ा रही थी। डॉक्टर मुखर्जी ने ये प्रतिज्ञा ली कि वो कश्मीर बिना परमिट के जाएंगे, चाहे इसके लिए उनकी जान ही क्यों ना चली जाए। नेहरू की सरकार मुखर्जी के इस कदम से चकरा गई। वहीं मुस्लिम कॉन्फ्रेंस यानी आज के नेशनल कॉन्फ्रेंस के मुखिया शेख अब्दुल्ला भी श्यामा प्रसाद मुखर्जी के तेवर को देखकर घबरा गए। जून उन्नीस सौ तिरपन को मुखर्जी अपने चुने हुए साथियों के साथ, जिसमें अटल बिहारी वाजपेयी भी थे, कश्मीर की तरफ कूच कर दिया। जम्मू कश्मीर में प्रवेश के लिए जैसे ही मुखर्जी पंजाब के माधोपुर के रावी नदी के पुल पर पहुंचे, उन्हें नेहरू सरकार के आदेश पर गिरफ्तार कर लिया गया और कश्मीर की जेल में डाल दिया गया। मुखर्जी की गिरफ्तारी की खबर फैलते ही पूरे देश में आंदोलन तेज हो गया। कई दिनों की गिरफ्तारी के बाद अचानक 23 जून उन्नीस को खबर आई कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का निधन हो गया है। डॉक्टर मुखर्जी की इस तरह से मौत ने षड्यंत्र रहस्य की राजनीति का एक ऐसा घिनौना चेहरा हिंदुस्तान को दिखा दिया, जहां आजाद हिंदुस्तान में कश्मीर के लिए मरने वाले देशभक्त की मौत एक रहस्य बनकर रह गई। लेकिन इसके बावजूद उनकी शहादत का असर दिखने जा रहा था। मुखर्जी की शहादत शेख अब्दुल्ला के ताबूत में आखिरी कील साबित हुई। श्यामा प्रसाद मुखर्जी की कश्मीर को लेकर दी गई कुर्बानी का असर ये हुआ कि जम्मू कश्मीर जाने के लिए परमिट सिस्टम खत्म कर दिया गया और साथ ही कश्मीर में तिरंगे को वो सम्मान मिला जिसका हर भारतीय अटल इरादा रखता था। लेकिन इस सब के बीच मुखर्जी की रहस्यमयी मौत पर सवाल खड़े हो रहे थे। शेख अब्दुल्ला और नेहरू सरकार पर आरोप लगाए गए कि मुखर्जी की मौत पर गहरी साजिश रची गई। मुखर्जी की मौत के बाद शेख अब्दुल्ला को मुख्यमंत्री के टाइटल से संबोधित किया जाने लगा और कश्मीर में प्रधानमंत्री का टाइटल हमेशा के लिए खत्म कर दिया गया। भारत में एक प्रधान यानी प्रधानमंत्री ही हिंदुस्तान का चेहरा बन गया। श्यामा प्रसाद मुखर्जी की शहादत के बाद राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में मुख्यमंत्री शेख अब्दुल्ला को कश्मीर षड्यंत्र के आरोप में जेल भेज दिया गया। शेख अब्दुल्ला लगभग 11 साल तक जेल में रहे। उन्नीस सौ बयानवे में श्यामा प्रसाद मुखर्जी के हौसले को प्रणाम करते हुए कश्मीर में लाल चौक पर तिरंगा फहराया गया था। डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी के साथ उस वक्त नरेंद्र मोदी के हौसले ने डॉक्टर मुखर्जी की शहादत को यादगार बना दिया था।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए news nasha की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ news nasha.